प्रेंट्स स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल फिटनेस विच शिवनरे सिंख हंगा रूत पे आज हम बात करेंगे अपर बॉड़ी के स्टेचिंग के बारे में अपर बॉड़ी यानि कमर से उपर का जो हमारा भाग है उसके स्टेचिंग कैसे करनी है यह खास तोर प उन लोगों के लिए भी जो मेडल एज है मेडल एज बोले तो माली जे 40 से उपर 50 60 के या फिर जो ओल्ड एज नहीं वह भी घर पर बैटके इसको कर सकते हैं क्योंकि इसमें कुछ ने स्टेचिंग करनी है चाहे फीमेल सों चाहे बच्चे हों सभी कर सकते हैं उसके अलावा जो भी लोग चाहे जिमिंग करते हैं चाहे रनिंग करते हैं या फिर चाहे नैच्रल जैसे पुश अप्स करते हैं उन लोगों के लिए ठीक है क्योंकि यह स्टेचिंग हमें इन सब एक्सेज को करने से पहले करनी चाहिए तो आईए देखते हैं कैसे करना है हम इसको पूसर करें अगर आप थोड़े से हैबिच्वल हैं करते हैं तो आप उसके दस रिपेटिशन भी कर सकते हैं यह है कि आप इसको पंदरा से 20 मिन तक इन एक्सेज को रोज करें तो आप बिल्कु स्वस्त रहेंगे शुरू करते हम सबसे पहले हम गर्दन से शुरू करते हैं करने को अन्युकॉर वरं में सप्रकार से यहांँ थोड़े से वहलय करेंगे फिर वापस उपपर जाएंगे बुगा है कि नीचे लेकिए ऐएंगे और यहां पर फोर्ड करेंगे इसके आप कम से कम पाथ रिपेटिंस यह आठ रिपेटिशन जैसे भी आपको ठीक लगता ह वैसे करें नेक्स हम करेंगे गर्दन को राइट साइड में ले जाएंगे इस प्रकार से धीरे-धीरे और जितना ले जा सकते हैं सिर्फ गर्दन घुमेंगी और यहां पर होल्ड करेंगे फिर धीरे-धीरे मध्य में आ जाएंगे और फिर लेट साइड में जाएंगे फिर सेंटर में आ जाएंगे और फिर राइट साइड में जाएंगे फिर सेंटर में आएंगे और फिर लेट में ले जाएंगे इस प्रकार भी करें आप 5-7-8 बार इसके रिपिटेशन्स मैंने सिर्फ दो ही किये ह प्र हम क्या करेंगे हर का सा गरदन को राइड साइड में टिल्ट करेंगे और इस प्रकार से और राइट में करेंगे राइट हैंड से प्रेशर डालेंगे और होल्ड करेंगे फिर छोड़ देंगे यह जितने भी एक्सेजिए आपके गर्दन की यह आपके जिन लोगों को सर्वाइकल है सर्वाइकल स्पॉंडलाइटिस है गर्दन में पेन रहता है उनके लिए बहुत से प्रकार से भी आप इसको आठ से दस बार करें फिर आप इसको यहां ले आएं दोनों हाथों को पीछे की और इस प्रकार से इंट्रलॉक कर लें और फिर आप थोड़ा सा प्रेशर डालें यहां पर तो इस से घ्री से यौuड टावें और हाफेली से सिर्की ऊदालें oo करें यही आप दूसरे ख से करेंगे उसस्रे कार्ण से लगाएंगे और वही आठ तरो रिपेटिशन करें आप 5-6 से सर्कंड के लिए रोकेंगे तो यह तो करीब करीब हमारे गर्दन की एक्सरीज हो गई है आप हम यहां से यहां आ जाएंगे यह हम दौनों मुठ्टियों को बंद कर लेंगे और यहां पर हम इस प्रकार से रोटेट करेंगे यह हमारे रिष्च की एक साइज है यह भी 8 से 10 बार करें फिर रिवर्स करेंगे अन्टी क्लॉक्वाइज यह भी आप 8 से 10 बार करें फिर हम हातों को यूँ कर लेंगे राइट हैंड यूँ ले लिया फिर इसको हमने पीछे की और खिंचना है और यहां होल्ड करके रखना है पांस से साथ सेकेंड के लिए फिर नीचे की और ले जाएंगे यहां पर होल्ड करके रखेंगे पांस से साथ सेकेंड के लिए फिर दूसरा हात इसको खेंचे पीछे की और और होल्ड करें फिर नीचे की और यह भी आप 4 से 5 रिपेटिशन करें उसके बाद हम यह इसी प् बार दस बार इतने बार भी कर सकते हैं फिर इन्हीं हाथों यहां ले आएंगे साइड में अंगूठा ऐसे रहेगा और कंधों की ओर लाएंगे वान टू थ्री फॉर फाइव सिक्स सेवन ऐसे पंद्रा से बीस बार करें फिर यहीं से हम इसको यूं घुमाएंगे वान टू से प्रकार से लियुक्त करें दस पर और मिलने च ah, में वान वहादISE करेंदने फैस्क और मार राण 2 शार्ट तो यहीं से नहींसे पौर आपद्जर्था …फैज आ हम आछाया, याँदव मेद्व करें, हम इसको इसको सकते हैं को पर ले जैंद। उपर नीचे, उपर नीच प्रेकरJS करें जितनी वी रीसफे में बता रहां उनको बारा बभार आठ बार डस बार आपके शंतागे नुसर करें फिर हमье हाथ इस प्रकार दले आएंगे और कंदों को उपण लेखे जाएंगे पूरा हम लाएब अगयियर जै और पिछह प्रकार से करें दस्वारा पंदरा यह और में लेंगे और फिर दूसरा हाथ प्रकार से लाएंगे और अपोजिट डिरेक्शन में प्रेशर डालेंगे इधर से इस तरफ और इधर से इस तरफ ताकि हमारा पूरा कंधा स्टेच होगा जैसा कि मैंने आपको कहा जिनको भी फ्रोजन शोल्डर की प्रावलम है कंदों में दर्द होता है कई बार हम सूते हैं लेटे रहते हैं काफी देर नीचे रहता है हाथ सु इस प्रकार से तीन-चार बार करें फिर यही हम जैसे राइट हैंड उपर लेकि आएंगे इसको यहां मोड़ देंगे कोहनी को पीछे से और फिर दूसरा हाथ लेकि यहां से दबाव डालेंगे प्रेशर डालेंगे इस प्रकार से और रोकेंगे कुस दिर होड़ करेंगे ऐसा तीन-चार बार करेंगे फिर बाया हाथ लेंगे उपर ले जाएंगे मोड़ देंगे और इसी प्रकार से प्रेशर डालेंगे यह होल्ड करेंगे कुस देर के लिए और फिर इसको छोड़ देंगे ऐसा तीन-चार-पांच बार आप करेंगे और फिर इस प्रकार से पी ऐसे ही बेखा करें पकड में थे सकते हैं और दीरे दीरे इसको सुष्चे उपर की कुछ दिन बाद आपके जब कंदे flexible हो जाएंगे तो आपके यह पकड़ आằngजाएंगे इसी सी प्रकार से हम दूसरे out से भी करेंगे इस प्रकार से कहेंजेंगे और रोकेंगे इसके लावर थोड़ा सा हम इस प्रकार से यह चसड के लिए अप् Okay चस्ट एक्स्पैंड होगी योग करें 10-15-20 बार फिर आप यूँ करें alternate hand इस प्रकार से करें दौनों हातों से भी कर सकते हैं इस प्रकार से करेंगे और इसके लगा इस प्रकार से हम गोला कर गुमाएंगे इसको circle बनाएंगे ये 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 फिर ये इस प्रकार से 10 बार 15 बार 20 बार आप इसको करें तो हमारी neck हो गई हमारे shoulders हो गई हमारी chest भी हो गई अब हम थोड़ा सा निच्चे आते हैं कमर पे कमर को इस प्रकार से आप खड़े होके rotate करेंगे वान टू थ्री फोर फाइब सिक्स ऐसे आप 15 से 20 बार करें फिर दूसरी और करेंगे reverse इस प्रकार से बमाएंगे कि वही जतनी बार इस तरब से गुमाते हैं उतनी बार उस तरब से गुमाएं फिर यहीं हम खड़े रहेंगे और दोनों हाथों को right left गुटने तक लेके जाएंगे सिर्फ कमर से नीचे जाएंगे और कुछ नहीं करेंगे यहां जाएंगे उस प्रकार से वही 15 से 20 बार करे करें फिर दोनों हाथ आँए हतेली यामने सामने रखें और आपस बढ़े और प्यकर शाएं इस प्रकार से पीछे जाएंगे यहां रुकेंगे और यहां जाएंगे रुकेंगे दो तिन बर ऐसे करें फिर थोड़ा फास्ट करें फास्ट जाएं फास्ट आएं फास्ट जाएं फास्ट आएं फास्ट आएं यह इस प्रकार से हम करेंगे तो यह थी साथियों आज सोटी मोटी स्टेचिंग एक्साइज जो हमने कहा कि बोड़ी के अपर पार्ट के लिए यानि के आपके सेर, गरदान, कंधे टेस्ट और कमर तक के लिए अगले वीडियो में हम लोवर पोजिशन की बात करेंगे तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे शेयर जरूर करें लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें थांक्यू, आपका दिन अच्छा हो, शुब हो आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, खुश रहें धन्यवाद